नमस्का दोस्तों आज हम आए हैं पुने के बहुत ही बढ़िया स्ट्रीट फूट गली में जिसका नाम है एमजी रोड तो गाइस सबसे पहले ट्राइ करते हैं क्रेजी चीज पीजा का पीजा वाओ सो डिलीशियस देखिए दोस्ते कैसे चीज गिर रही है वाओ इसके बाद मैं ट्राइ करने वाला हूँ पीजा रही है वाओ जीज देखिए दोस्तों वाओ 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 निक्षु ट्राइ करने वाला हूँ पीजा वईआ वद्टम जो हाँ आ पाद सिरब्टम्झ च्पिजा वाओ बाद वेदी अपिजा लगाँ बाद बाद या पीजा 때म बद्टम्झ यावजा है वरी जालो विद्टम्झ वेयिए यादेव टीजा है वेट बाद बाद बादिया पीजा है बहूइज़् तो चलीए दोस्तों चलते हैं अब अपने नेक्स्ट टेक्स्टीनेशन पर लेट सी ए यहां से आप और भी चीजे पर्चेस कर सकते हो जैसे कि लाइक यह हैं फोन यह कपड़े हैं क्लोड्स हैं काफी चीजें यहां पर मटकी भेल बनती है आप रश देख सकते हैं और यहाँ पर अंकल जी और आंटी जी जो है काफी बल कौंटिटी में जो है मटकी भेल बनाते हैं हम भी अभी यहाँ पर खड़े हैं और वेट कर रहे हैं हमने ओडर दिया है इसके अंदर दोस्तों सारी जितनी भी नंकी है वो सारी मिक्स की जाती है और मटकी जो है एक स्प्राउट टाइप का रहता है उसको मिक्स किया जाता है हम भी अपने ओडर का वेट करें और मेरे तो मुमें पानी आ रहा है वाह काफी रश रहता है दोस्तों मतलब अगर एमजी रोड आप आए हो और आपने यह वाली मटकी बेल जो है नहीं खाई तो आपका एमजी रोड पे आना जो है वो अधूरा माना जाता है कि सारे जो है पैची टेबल्स प्याज धनिया सब कुछ डाल दिया है और हमारी मटकी बेल रेडी हो चुकी है और वी आर वेटिंग तो जी हमारी मटकी बेल आ चुकी है एंड सबसे पहले निच्छो ट्राइब कर रही है कि इसके बाद मैं ट्राइब कने वाला हूँ मेरे तो मुझ में पानी आ गया तो जैसे ही मैंने मटकी देब को अपनी मुझ के अंदर डाला मैं सच बताओ मैं तो इसके स्वाद में ही खो गया बहुत ही बढ़िया उसके बाद जो है हम इस बहुत ही बढ़िया फ्रेश जू मिक्स जूस जो कि बहुत बढ़िया था बहुत ही फ्रेश ठीक है दोस्तों लेते हैं आप से अलविदा मिलते हैं आपको अगले ब्लॉग में अपने इस ब्लॉग की करते हैं अभी यहां पर बाबेट एक के रिए व्लॉग अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए झाली हैं